Brought to you by Agilus Diagnostics.
Health test की बात आती है तो मैं भरोसा करता हूं India largest diagnostics company Agilus Diagnostics. खुद को टेस्ट करते रहो।
चर्चा ऐसी चलती है Bangladesh में कि भारत से हमको खतरा है और भारत से खतरा है इसलिए पाकिस्तान को साथ लेना चाहिए और दोनों मिलके, क्योंकि उनके पास न्यूक्लियर वेपन्स है, हम भारत को रोक सकते हैं।
विजयादशमी के मौके पर RSS प्रमुख मोहन भागवत का ये बयान Bangladesh के लिए था। Bangladesh की बदलती राजनीति और उसके बदलते रुख बता रहे हैं कि वो पाकिस्तान के करीब जा रहा है और इसे बड़े संकट के तौर पर इस समय RSS प्रमुख मोहन भागवत देख रहे हैं, जिसे लेकर उन्होंने बड़ा बयान दिया। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रमुख मोहन भागवत ने नागपुर के रेशम बाग मैदान में शस्त्र पूजन किया और इसी दौरान उन्होंने शास्त्र और शस्त्र की जरूरत पर बल दिया। उन्होंने कहा कि हर एक व्यक्ति के लिए जरूरी है कि वो शस्त्र और शास्त्र दोनों में महारत हासिल करे। हिंदुओं पर हो रहे अत्याचारों का जिक्र करते हुए RSS प्रमुख मोहन भागवत ने हिंदुओं को जागरूक होने के लिए कहा और इसी बीच उन्होंने एक ऐसा बयान दिया जो Bangladesh के भारत को लेकर बदलते रुख को दर्शा रहा है। Bangladesh में हिंदुओं पर अत्याचारों को लेकर मोहन भागवत ने बयान दिया तो साथ ही ये चेतावनी भी दी कि Bangladesh अब पाकिस्तान के करीब जा रहा है।
अब वहां चर्चा ऐसी चलती है Bangladesh में कि भारत से हमको खतरा है और भारत से खतरा है इसलिए पाकिस्तान को साथ लेना चाहिए, वही हमारा प्रामाणिक मित्र है और दोनों मिलके, क्योंकि उनके पास न्यूक्लियर वेपन्स है, हम भारत को रोक सकते हैं।
मोहन भागवत ने कहा कि Bangladesh में स्थानीय कारणों की वजह से हिंसक तख्ता पलट हुआ, लेकिन भारत से बचने के लिए पाकिस्तान से मिलने की बात इस समय Bangladesh में हो रही है। उन्होंने कहा कि इस स्थिति के लिए सरकार को सोचना होगा। इस दौरान उन्होंने एक बार फिर Hindu समाज के लोगों पर हो रहे अत्याचार का भी जिक्र किया। इन अत्याचारों के विरोध में Hindu समाज कैसे संगठित होकर स्वयं के लिए बचाव करे, इसका जिक्र भी मोहन भागवत ने किया।
परंतु दो बातें ध्यान में आती है। पहली बात है कि उस उत्पात के कारण वहां के Hindu समाज पर जो अत्याचार बार-बार होते हैं उस परंपरा को फिर से दोहराया गया। परंतु इससे यह ध्यान में आता है और ये ध्यान में आना चाहिए, Hindu समाज के भी ध्यान में आना चाहिए कि दुर्बल रहना अपराध है। हम अगर दुर्बल है, असंगठित है, तो उसका मतलब हम अत्याचार को निमंत्रण दे रहे हैं।
बता दें, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हर साल विजयदशमी पर बड़े आयोजन करता है और इसी आयोजन के मौके पर RSS प्रमुख मोहन भागवत भाषण देते हैं और इस बार उन्होंने अपने भाषण में Bangladesh के साथ तनाव का जिक्र किया। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat Tak.